जय श्री कृष्ण। भगवान श्री कृष्ण ने अपने जीवन में कई युद्धों का संचालन किया। कहना चाहिए कि उन्होंने पूरे जीवन में युद्ध ही युद्ध किए। भगवान कृष्ण ने यूं तो कई असुरों का वध किया, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि श्री कृष्ण ने अपने जीवन में कौन-कौन से युद्ध लड़े या उनका संचालन किया। आइए जानते हैं श्री कृष्ण के प्रमुख दस युद्धों के बारे में। स्वागत है आपका aastik spiritual secrets में। हमारे वीडियोस और आर्टिकल्स अपने मोबाइल में सबसे पहले पाने के लिए हमारे ऐप आस्तिक को प्ले स्टोर में जाकर अभी डाउनलोड करें या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करें। साथ ही चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। नंबर वन, कंस से युद्ध। कंस कृष्ण का मामा था। वो अपने पिता उग्रसेन को राजपद से हटाकर स्वयं राजा बन बैठा था। मथुरा पर शूरसेन का राज था और शूरसेन के पुत्र वसुदेव का विवाह अपनी देवकी से हुआ था। कंस अपनी चचेरी बहन देवकी से बहुत प्रेम रखता था, लेकिन एक दिन वह देवकी के साथ रथ पर कहीं जा रहा था, तभी उसे एक आकाशवाणी सुनाई पड़ी, जिसे तू चाहता है उस देवकी का आठवां बालक तुझे मार डालेगा। बस इसी भविष्यवाणी ने कंस का दिमाग घुमा दिया। कंस ने अपनी बहन और बहनोई वसुदेव को जेल में डाल दिया और एक एक करके देवकी के छह बेटों को जन्म लेते ही मार डाला। सातवें गर्भ में श्री शेषनाग जी ने प्रवेश किया, जिसे योग माया से वसुदेव की पत्नी रोहिणी के पेट में रखवा दिया। उसके बाद आठवें बेटे की बारी में श्री हरि ने स्वयं देवकी के पेट से पूर्ण अवतार लिया। बाद में जब कंस को पता चला तो उसके मंत्रियों ने अपने प्रदेश के सभी नवजात शिशुओं को मारना प्रारंभ कर दिया। बाद में उसे कृष्ण के नंद के घर में होने का पता चला तो उसने अनेक आसुरी प्रवृत्ति वाले लोगों से कृष्ण को मरवाना चाहा, पर सभी कृष्ण और बलराम के हाथों मारे गए। तब योजना के अनुसार कंस ने एक समारोह के अवसर पर कृष्ण और बलराम को आमंत्रित किया। वो वहीं पर कृष्ण को मारना चाहता था, किंतु कृष्ण ने उस समारोह में कंस के बालों को पकड़कर उसे गद्दी से खींचकर भूमि पर पटक दिया और उसके बाद उसका वध कर दिया। कंस को मारने के बाद देवकी और वसुदेव को मुक्त किया। नंबर टू, जरासंध से युद्ध। जरासंध कंस का ससुर था, इसलिए उसने श्री कृष्ण को मारने के लिए मथुरा पर कई बार आक्रमण किया। जरासंध मगध का राजा था। उसने मथुरा पर एक बार नहीं कई बार चढ़ाई की, लेकिन हर बार वह असफल रहा। अंतिम चढ़ाई में उसने एक विदेशी शक्तिशाली शासक काल यवन को भी मथुरा पर आक्रमण करने के लिए प्रेरित किया। नंबर थ्री, काल यवन से युद्ध। जैसा कि जरासंध ने अठारह बार मथुरा पर चढ़ाई की, सत्रह बार वह असफल रहा। अंतिम चढ़ाई में उसने काल यवन को प्रेरित किया। काल यवन की सेना ने मथुरा को घेर लिया। उसने मथुरा नरेश के नाम संदेश भेजा और युद्ध के लिए एक दिन का समय दिया। श्री कृष्ण ने उत्तर में भेजा कि युद्ध केवल कृष्ण और काल यवन में हो, सेना को व्यर्थ क्यों लड़ाएं? काल यवन ने स्वीकार कर लिया। कृष्ण और काल यवन का युद्ध हुआ और कृष्ण रण की भूमि छोड़कर भागने लगे तो काल यवन भी उनके पीछे भागा।
भागते भागते krishna एक गुफा में चले गए। काल यवन भी वहीं घुस गया। गुफा में काल यवन ने एक दूसरे मनुष्य को सोते हुए देखा। काल यवन ने उसे krishna समझकर कसकर लात मार दी और वह मनुष्य उठ पड़ा। उसने जैसे ही आंखें खोली तो सामने उसे काल यवन दिखाई दिया। काल यवन उसके देखने से ही तत्काल जलकर भस्म हो गया। काल यवन को जो पुरुष गुफा में सोए मिले थे, वे इक्ष्वाकु वंश के महाराजा मानधाता के पुत्र राजा मुचुकुंद थे, जो तपस्वी और प्रतापी थे। नंबर फोर, krishna और अर्जुन का युद्ध। कहते हैं कि एक बार श्री कृष्ण और अर्जुन में द्वंद्व युद्ध हुआ। यह श्री कृष्ण के जीवन का भयंकर द्वंद्व युद्ध था। माना जाता है कि यह युद्ध krishna की बहन सुभद्रा की प्रतिज्ञा के कारण हुआ था। अंत में इस युद्ध में दोनों ने अपने अपने सबसे विनाशक शस्त्र सुदर्शन चक्र और पाशुपतास्त्र निकाल लिए थे और देवताओं के हस्तक्षेप करने से ही वे दोनों शांत हुए थे। नंबर फाइव, शिव और krishna का जीवाणु युद्ध। माना जाता है कि krishna ने बाणासुर और भगवान शिव से युद्ध के समय माहेश्वर ज्वर के विरुद्ध वैष्णव ज्वर का प्रयोग कर विश्व का पहला जीवाणु युद्ध लड़ा। बाणासुर ने घोर तपस्या के फलस्वरूप शिव से अनेक दुर्लभ वर प्राप्त किए थे। बाणासुर को भगवान शिव ने अपना पुत्र माना था, इसलिए उन्होंने उसकी जान बचाने के लिए श्री कृष्ण से युद्ध किया था। कहते हैं कि इस युद्ध में श्री कृष्ण ने शिव पर जंभास्त्र का प्रयोग किया। जब बाणासुर की जान बचाने के लिए स्वयं मां पार्वती सामने आकर खड़ी हो गई, तब श्री कृष्ण ने बाणासुर को अभयदान दिया। नंबर सिक्स, नरकासुर से युद्ध। नरकासुर को भौमासुर भी कहते हैं। krishna उस समय द्वारिका में रहते थे। एक दिन स्वर्गलोक के राजा देवराज इंद्र ने आकर उनसे प्रार्थना की, हे krishna, प्राग ज्योतिषपुर के दैत्यराज भौमासुर के अत्याचार से देवतागण त्राही त्राही कर रहे हैं। वह त्रिलोक विजयी है। उसने पृथ्वी के कई राजाओं और आम जनों की अति सुंदर कन्याओं का हरण कर उन्हें अपने यहाँ बंदी गृह में डाल रखा है। कृपया हमें बचाइए प्रभु। इंद्र की प्रार्थना स्वीकार करके श्री कृष्ण अपनी प्रिय पत्नी सत्यभामा को साथ लेकर गरुड़ पर सवार होकर प्रयाग ज्योतिषपुर पहुंचे। वहां पहुंचकर भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्यभामा की सहायता से सबसे पहले मुर दैत्य सहित मुर के छह पुत्रों का संहार किया। ये समाचार सुन भौमासुर अपने सेनापतियों और दैत्यों की सेना को लेकर युद्ध के लिए निकला। भौमासुर को स्त्री के हाथों मरने का श्राप था, इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्यभामा को सारथी बनाया और घोर युद्ध के बाद अंत में krishna ने सत्यभामा की सहायता से उसका वध कर डाला। भौमासुर द्वारा हरण कर लाई गई 16,100 कन्याओं और नारियों को मुक्त कर दिया। सामाजिक मान्यताओं के चलते इन नारियों और कन्याओं को कोई भी अपनाने को तैयार नहीं था। अंत में श्री कृष्ण ने सभी को आश्रय दिया और उन सभी कन्याओं ने श्री कृष्ण को पति के रूप में स्वीकार किया। उन सभी को श्री कृष्ण अपने साथ द्वारिकापुरी ले आए। चूंकि श्री कृष्ण ने कार्तिक के महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को नरकासुर का वध किया था, इसलिए इस दिन की याद में नरक चतुर्दशी मनाई जाने लगी। नंबर सेवन, महाभारत का युद्ध। श्री कृष्ण ने यह युद्ध लड़ा नहीं था, लेकिन उन्होंने इस युद्ध का संचालन जरूर किया था। माना जाता है कि महाभारत युद्ध में एकमात्र जीवित बचा कौरव युयुत्सु था और चौबीस हजार एक सौ पैंसठ कौरव सैनिक लापता हो गए थे। महाभारत का युद्ध 18 दिनों तक चला। इस युद्ध में ही श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था। नंबर एट, चाणूर और मुष्टिक से युद्ध। श्री कृष्ण ने 16 वर्ष की उम्र में चाणूर और मुष्टिक जैसे मल्लों का वध किया था। मथुरा में दुष्ट रजक के सिर को हथेली के प्रहार से काट दिया था। कहते हैं कि यह मार्शल आर्ट की विद्या थी। पूर्व में इस विद्या का नाम कलारी पट्टू था। कलारी पट्टू विद्या के प्रथम आचार्य श्री कृष्ण को ही माना जाता है। श्री कृष्ण ने ही कलारी पट्टू की नींव रखी, जो बाद में बोधि धर्मन से होते हुए आधुनिक मार्शल आर्ट के रूप में चीन, जापान आदि बौद्ध राष्ट्रों में खूब फली फूली। नंबर नाइन, कृष्ण जामवंत युद्ध। जामवंत रामायण काल में थे और उनको अजर अमर माना जाता है। उनकी जामवती नाम की पुत्री थी। भगवान श्री कृष्ण को खुद पर लगे मणि चोरी के आरोप को झूठा सिद्ध करने के लिए जामवंत से युद्ध करना पड़ा। दरअसल भगवान श्री कृष्ण की पत्नी सत्यभामा के पिता सत्रजीत के पास एक सामंतक मणि थी। एक दिन वह मणि पहनकर उनका भाई प्रसेनजीत आखेट के लिए चला गया। जंगल में उसे शेर ने मार दिया और मणि अपने पास रख ली। शेर के पास वो मणि देखकर जामवंत ने शेर को मारकर मणि उससे ले ली और मणि को लेकर वे अपनी गुफा में चले गए। उधर सत्रजीत ने श्री कृष्ण पर आरोप लगा दिया कि यह मणि उन्होंने चुराई है। तब श्री कृष्ण को यह मणि हासिल करने के लिए जामवंत से युद्ध करना पड़ा। बाद में जामवंत जब युद्ध में हारने लगे तब उन्होंने अपने प्रभु श्री राम को पुकारा और उनकी पुकार को सुनकर श्री कृष्ण को अपने राम स्वरूप में आना पड़ा। तब जामवंत ने समर्पण कर अपनी भूल स्वीकारी और उन्होंने मणि भी दे दी और श्री कृष्ण से निवेदन किया कि आप मेरी पुत्री जामवती से विवाह करें। नंबर टेन, पौंड्रक कृष्ण युद्ध। पौंड्रक करूप देश का राजा था। उसके पिता का नाम वसुदेव था, इसलिए वह खुद को वासुदेव कहता था। वो बड़ा ही मूर्ख था। पौंड्रक को उसके मूर्ख और चापलूस मित्रों ने यह बताया कि असल में वही परमात्मा वासुदेव और वही विष्णु का अवतार है। मथुरा का राजा कृष्ण नहीं, कृष्ण तो एक ग्वाला है। राजा पौंड्रक नकली चक्र, शंख, तलवार, मोर मुकुट, कौस्तुभमणि और पीले वस्त्र पहनकर खुद को कृष्ण कहता था। एक दिन उसने भगवान श्री कृष्ण को यह संदेश भी भेजा कि मैंने वासुदेव के नाम से अवतार लिया है। भगवान वासुदेव का नाम और वेश धारण करने का अधिकार केवल मेरा है। इन चिन्हों पर तेरा कोई अधिकार नहीं है। तुम इन चिन्हों और नाम को तुरंत ही छोड़ दो, वरना युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। पहले श्री कृष्ण उसकी बातों और हरकतों को नजरअंदाज करते रहे। बाद में उसकी ये सब बातें अधिक सहन नहीं हुई तो उन्होंने जवाब भेजा, तेरा संपूर्ण विनाश करके मैं तेरे सारे गर्व का परिहार शीघ्र ही करूंगा। यह सुनकर पौंड्रक श्री कृष्ण के विरुद्ध युद्ध की तैयारी शुरू करने लगा।
जब श्री कृष्ण ने उस पर आक्रमण किया तो युद्ध के समय पौंड्रक ने शंख, चक्र, गदा, धनुष, वनमाला, रेशमी पीतांबर और कई मूल्यवान आभूषण धारण किए थे और वह गरुड़ पर सवार भी था। इस नकली कृष्ण को देखकर भगवान श्री कृष्ण को बेहद हंसी आई। इसके बाद युद्ध हुआ और पौंड्रक का वध कर श्री कृष्ण पुनः द्वारिका चले आए। तो मित्रों, ये थे श्री कृष्ण के जीवन के दस प्रमुख युद्ध। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय श्री कृष्ण।